नमस्कार दोस्तों, मैं आपको कार्तिक मास में सुनी जाने वाली कुछ कथाएं सुना रही हूँ। उनमें से एक है गंगा जमुना की कथा। एक गंगा थी, एक जमुना थी। दोनों बहनें एक साहूकार के खेत में से जा रही थी। जमुना ने बारह दाने जौ के खेत में से तोड़ लिए। गंगा बोली कि बहन, यह तो चोरी हो गई, तुझे तो पाप लग गया। जमुना बोली, अब वह कैसे उतरेगा? गंगा बोली, बारह बरस साहूकार के नौकरी करने से उतरेगा। जमुना साहूकार के यहाँ गई, बोली, मुझे नौकरी पर रख लो, चार काम छोड़कर मैं तुम्हारे सारे काम कर दूंगी। एक तो झूठे बर्तन नहीं धोऊंगी, झाड़ू नहीं लगाऊंगी, सेज नहीं बिछाऊंगी और दिया नहीं जलाऊंगी। साहूकार ने उसे नौकर रख लिया। बारह बास बाद कुंभ का मेला आया। साहूकार साहूकारनी मेले में जाने लगे तो जमुना ने उन्हें एक सोने का टका दिया और बोली कि वह मेरी बहन गंगा है, उसे यह टका दे देना, कह देना बहन जमुना ने भेजा है। तो वह हाथ पसार कर गोरी गोरी बैयों में हरी हरी चूड़ियां पहनकर ले लेगी। वे लोग वहां जाकर सोने का टका देने लगे तो गंगा ने हरी हरी चूड़ियां गौरी गोरी बैयां हाथ पसार कर ले ली और बोली, मेरी बहन जमुना से कह देना अब तेरे बारह बरस पूरे हो गए हैं, अब आ जाएगी। साहूकार साहूकारनी घर आए। जमुना से बोली कि तेरी बहन बोली है कि तेरे बारह बरस पूरे हो गए हैं, तू आ जा। यह सुनते ही जमुना सहस्त्रधारा होकर बहने लगी। साहूकार साहूकारनी को जब यह पता चला कि जमुना माता हमारे घर के काम करती थी तो अत्यधिक दुख हुआ और सोचने लगे कि हमारा पाप कैसे उतरेगा। उधर जमुना गंगा के पास गई तो गंगा ने पूछा, तू साहूकार साहूकारनी को धीरज बंधाकर आई है या नहीं? जमुना बोली, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा। गंगा बोली, उनको धीरज बंधाकर आ, नहीं तो उनको संतोष कैसे होगा। जमुना दोनों के सपने में आई, बोली कि तुम उदास क्यों हो? वे बोली, हमने तुमसे ऊंचा नीचा सब काम कराया, हमारा पाप कैसे उतरेगा? जमुना बोली कि तुम्हें पाप नहीं लगा है, मैं तो अपना पाप उतारने आई थी। तुम्हारे खेत से बारह दाने गेहूं के तोड़ लिए थे, इसलिए मुझे दोष लग गया था। तुम्हारे बारह साल काम करने से उतरा है। तुम उठो, तुम्हारे कोई दोष नहीं लगा है, तुम्हारे खूब धन लक्ष्मी हो जाएगी, तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी। हे जमुना माता, जैसे मुक्ति साहूकार साहूकारनी की की सबकी करना, हमें भी दे, हमारे सारे परिवार की करना। बोले जमुना मैया की जय।